Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। चार्ल्स स्पर्जन ने ये एक दृष्टांत बताया था समझाने के लिए कि मनुष्य कैसे बंधुआई में आ जाता है, एक व्यक्ति कैसे अपने ही व्यक्तिगत जीवन में एक बंधुआ हो जाता है। उन्होंने बताया कि एक तानाशाह था जिसने एक बार कहा कि उसका प्रजा का एक व्यक्ति उसके सामने लाया जाए, और जब वो लाया गया तो तानाशाह ने उसको कहा कि मेरे लिए एक Zanzeer बना। और वो एक गरीब लोहार था, लोहे की चीजें बनाता था, गरम करके और उसको गरम गरम लाल करके और फिर उसको ठोक के पीट के लोहे की चीजें बनाता था। बहुत मेहनत का काम था, लेकिन यही उसका पेशा था। अब तानाशाह व्यक्ति था तो इस प्रजा के लोहार को उसकी बात मानकर एक ऐसी Zanzeer बनानी पड़ी। जब जैसे बताई गई थी वैसे Zanzeer बनाई तो लोहार उसको तानाशाह के पास लाया और तानाशाह ने उसको देखा और कहा कि अब ऐसा कर, तो इससे और दुगनी लंबी Zanzeer बना ले, इसी को ले जा और इसको दुगनी लंबाई की बना दे। तो उसने फिर ऐसा ही किया और फिर वापस दुगनी लंबी Zanzeer को तानाशाह के पास लाया। अब ता-, तानाशाह ने कहा इसको अब वापस ले जा और और दुगनी कर दे। तो उसको आज्ञा तो माननी ही थी, उसके पास और कोई रास्ता नहीं था। तो फिर वो अपने वर्कशॉप में गया और उसको और दुगनी बना दी और फिर वापस लाया। और तब तानाशाह ने अपने दासों को कहा कि अब इसकी Zanzeer से ही इस आदमी को बांध दो और इसको बंदीगृह में, जेल में डाल दो हमेशा के लिए। और यहां पर स्पर्जन जो एक बहुत विद्वान प्रचारक थे, वो कहते हैं कि ऐसे ही शैतान एक मनुष्य के साथ करता है। शैतान खुद उस मनुष्य से उसी की Zanzeer बनवाता है और फिर उसके हाथ पैर बांधकर उसको नरक में घसीट के ले जाता है। और आप विश्वास करें या ना करें, Bible बताती है कि पाप की शुरुआत इस दुनिया में शैतान के कारण हुई।
और वो मनुष्य को इस पाप की Zanzeer से बांधता है और आखिर में मनुष्य को, मनुष्य की आत्मा को नरक में घसीट कर ले जाता है, जहाँ पर रोना और दांतों का पीसना है, जहाँ हमेशा की आग है, जहाँ का कीड़ा नहीं मरता और आग बुझती नहीं है। और शैतान ऐसा क्यों करता है? जहाँ रोशनी है वहाँ अंधकार है, वैसे ही जहाँ परमेश्वर है वहाँ पर एक बुरी शक्ति, एक बुरा व्यक्ति शैतान भी है, जो बहुत सामर्थी है। परमेश्वर के समान सर्वसामर्थी नहीं है, लेकिन फिर भी शैतान ने देश देशों को, लोगों को धोखे में ला रखा है, उलझन में ला रखा है, पाप में उनके जीवन धकेल दिए हैं, ताकि मनुष्य उलझा रहे, अपने पापों में बना रहे और आखिर में नरक चला जाए। क्यों चाहता है ऐसा वो? क्योंकि मनुष्य परमेश्वर की प्रिय सृष्टि है। मनुष्य को परमेश्वर ने अपनी समानता में बनाया और इसलिए मनुष्य शैतान का टारगेट बन जाता है। है ना, कोई प्रिय वस्तु आपकी हो तो आपका शत्रु उस प्रिय वस्तु पर ही हमला करना चाहेगा ताकि आपको दुख पहुँचे। तो वैसे ही शैतान और उसकी शक्तियों ने इस मनुष्य जाति को इतना कुरूप कर दिया है, क्योंकि वो परमेश्वर को दुख पहुंचाना चाहता है, है ना, उसको एक चुनौती देना चाहता है। लेकिन आखिर में ये फेल ही होगा, क्योंकि परमेश्वर मनुष्य को अपने प्रेम से जीतता है। मनुष्य भी पाप में बहा जाता है, लेकिन फिर भी परमेश्वर इंतजार करता है, परमेश्वर पिता इंतजार करता है कि एक दिन वो वापस लौट कर आएगा, एक दिन वो वापस लौट कर आएगी। मनुष्य पाप में ही जन्म लेता है, क्योंकि पाप का स्वभाव को वो परदादाओं से लेकर आता है। लिखा है भजन इक्यावन में एक परमेश्वर का दास कहता है, देख मैं अधर्म के साथ उत्पन्न हुआ और पाप के साथ अपनी माता के गर्भ में पड़ा। रोमियो सात में एक और एक परमेश्वर दास का अनुभव है। वो बताता है कैसे वो पाप से जूझता था, लड़ता था, कैसे उसको रोज रोज एक कश्मकश से, एक संघर्ष से निकलना पड़ता था। और जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वह नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ। तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं, वरन पाप है जो मुझमें बसा हुआ है। वो पाप का स्वभाव जो मुझमें बसा हुआ है। क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ वो तो नहीं करता, परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही किया करता हूँ। फिर वो कहता है, मैं कैसा अभागा मनुष्य हूँ, मुझे इस मृत्यु की देह से कौन छुड़ाएगा? और फिर अगले वचन में वो कहता है, मैं प्रभु यीशु मसीह के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि प्रभु यीशु मसीह मुझे इस दशा से, इस Zanzeer से छुड़ाता है। प्रभु यीशु आया ही इसलिए कि शैतान के कामों को नाश करे और मनुष्य को उद्धार, Mukti और अनंत जीवन का मार्ग दिखाए। जो कोई पाप करता है वह शैतान की ओर से है, क्योंकि शैतान आरंभ ही से पाप करता आया है। परमेश्वर का पुत्र प्रभु यीशु इसलिए प्रकट हुआ कि शैतान के कामों को नाश करे। यूहन्ना 8 में लिखा है, और सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। सो यदि पुत्र तुम्हें स्वतंत्र करेगा तो सचमुच तुम स्वतंत्र हो जाओगे। अगर प्रभु यीशु तुम्हें स्वतंत्र करेगा तो निश्चित रूप से स्वतंत्र हो जाओगे। प्रभु यीशु मसीह ने कलवरी के क्रूस पर मेरे और आपके खातिर हमारे पापों को अपनी देह में उठा लिया। क्रूस पर जगत के पाप उसके ऊपर लादे गए। वो जो पाप रहित था वो हमारे खातिर पाप के बोझ का उठाने वाला बन गया और क्रूस पर प्रभु यीशु का लहू बहाया गया। उस कीलों ने, उस कांटों ने, उस कोड़ों ने उसके शरीर के सारे लहू को बहा दिया, परंतु वो लहू हमारे पापों के लिए प्रायश्चित था। उस क्रूस पर यीशु मसीह ने अपना बलिदान दे दिया, हमारे खातिर दुख उठाया। लिखा है, मैं जल की तरह उंडेला गया, इतना पसीना भयंकर। कहता है, मेरी एक भी हड्डी जोड़ में नहीं रही, सब जोड़ से हट गई। पूरी वेदना, हड्डियाँ हट जाती है। उसकी सारी ताकत खत्म हो गई उस धूप में, उस मारने से।
कहता है, मेरे, मैं ठीक रासा हो गया, सूख गया उस धूप में, मेरी जुबान तालू से चिपक गई। ये भविष्यवाणी के रूप में एक हज़ार वर्ष पहले लिखा, लिखी गई थी बातें। मेरा हृदय मोम की तरह पिघल गया। कुछ कहते हैं प्रभु यीशु का हृदय क्रूस के भारी दुख से टूट गया अंदर ही। मेरे हाथ और मेरे पैर को वो छेदते हैं। ये क्रूस की भविष्यवाणी एक हज़ार वर्ष पहले थी। और ये सब किस कारण? ये सब मेरे और आपके कारण कि मुझे उस पीड़ा से अब ना निकलना पड़े। मेरे बदले में प्रभु यीशु ने बलिदान दे दिया, आपके बदले में। और मृत्यु को सहने के बाद वो तीसरे दिन फिर जी उठा। वो युगानुयुग जीवित है, सच्चा है, विश्वास योग्य है, प्रतिज्ञा देता है, प्रतिज्ञा तोड़ता नहीं है। उसके लिखित वचन Bible में उसकी कई सारी सैकड़ों प्रतिज्ञा है। आप विश्वास करेंगे, परमेश्वर आपके लिए पूरा करेगा। सबसे बड़ी प्रतिज्ञा, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। प्रभु यीशु अनंत जीवन देने के लिए आया। जब एक व्यक्ति, एक पापी व्यक्ति सच्चे पश्चाताप के साथ प्रभु यीशु से प्रार्थना करता है, प्रभु यीशु मेरे हृदय में आ जाओ, तो परमेश्वर का आत्मा उस व्यक्ति के जीवन में प्रवेश करता है और उस पाप की Zanzeer को तोड़ देता है और वो व्यक्ति आजाद होता है कि आजादी से अब एक पवित्र जीवन बिता सके। प्रभु यीशु से प्रार्थना कीजिए। प्रभु यीशु आपको आशीष दे।